पूजा पाठ के दौरान रखें इन बातों का ध्यान। हिंदू धर्म में पूजा पाठ के लिए कई नियम बनाए गए हैं। कहते हैं, सच्चे मन वो नियम से ईश्वर की पूजा की जाए तो फल ज़रूर मिलता है। तो आइए जानते हैं पूजा के दौरान किन किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। पूजा के समय घी का दीपक दाईं ओर और तेल का दीपक बाईं ओर रखना चाहिए। शंख का प्रयोग करते हैं तो इसे जल में भिगोने के बाद ज़मीन पर ना रखें। हमेशा किसी वस्तु पर ही रखना उचित माना गया है। भगवान को तिलक लगाना है तो किसी बर्तन से डायरेक्ट ना लगाएँ। तिलक हमेशा बाएँ हथेली पर रखकर दाएँ हाथ के रिंग फिंगर से ही लगाएँ। तुलसी कभी भी बिना नहाए ना तोड़ें। ऐसी तुलसी भगवान स्वीकार नहीं करते हैं। साथ ही तुलसी को रविवार, एकादशी, द्वादशी, संक्रांति और संध्या काल में ना तोड़ें। तुलसी विष्णु भगवान को प्रिय है। इसका मतलब ये नहीं कि सभी देवी देवता को तुलसी चढ़ाएँ। भगवान शिव, गणेश, भैरव को भूल कर भी तुलसी ना चढ़ाएँ। भगवान शिव को बेलपत्र, धतूरा, फूल, भाँग चढ़ाएँ। भगवान गणेश को दुर्वा घास चढ़ाएँ। देवी माँ को कई प्रकार के फूल, ज़्यादातर लाल फूल चढ़ाएँ। पूजा के दौरान अगर कोई सामग्री छूट जाए तो परेशान होकर पूजा के बीच में ना उठें। जो चीज़ें छूट गई हों उसे जाने दें और पूरा श्रद्धा से पूजा करें। भगवान की आरती या धूप में दीपक से दीपक या फिर कपूर से कपूर ना जलाएँ। साथ ही घर में रोज़ाना सुबह और शाम दीपक ज़रूर जलाएँ। इससे घर में समृद्धि आती है। आप भी पूजा पाठ में इन नियमों का पालन करके ईश्वर को प्रसन्न कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।